Hello and welcome my dear बच्चा party to this amazing platform of PW। मैं हूं आपकी दोस्त और आपकी फिजिक्स एजुकेटर रूपल कल्याण। तो आज के सेशन को कंटिन्यू करने के लिए आप लोग रेडी हो? Chinki ready? Ma'am ready. Ma'am आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? चिंकी, आज हम पढ़ने वाले हैं मैग्नेट्स के बारे में। मैम मैग्नेट्स के बारे में? मैग्नेट्स तो मुझे पता है क्या होते हैं। अच्छा, आपको पता है? बताओ। मैम मैग्नेट्स वही होते हैं ना जो ऐसे स्टिक हो जाते हैं जब उनको पास लेके जाते हैं, और जो अगर मैं किसी चीज़ के पास लेकर जाऊं तो वो उसको भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। ओके, वेरी गुड बच्चा लोग। चिंकी तो बहुत स्मार्ट है, उसको पहले से ही पता है मैग्नेट्स क्या होते हैं। चिंकी, आपको ये कैसे पता चला? मैम मुझे पता है मैग्नेट्स के बारे में क्योंकि ना मैग्नेट्स मेरे टॉयज में लगे हुए हैं। Okay, very nice. Ma'am but magnets कुछ ही चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ, ऐसा क्यों होता है? चिंकी, वो इसीलिए, बच्चा लोग देखो, चिंकी ने ऑलरेडी ये बता ही दिया है कि मैग्नेट्स क्या होते हैं। वो कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो कुछ पर्टिकुलर चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। अब कौन सी पर्टिकुलर चीज़? तो बेसिकली वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को अपने साइड अट्रैक्ट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बताऊं तो जैसे आयरन, निकल, कोबाल्ट जैसी चीज़ों को या इनसे बनी कोई भी चीज़ को वो अपने साइड अट्रैक्ट करते हैं। Ma'am, yes Chinki. Ma'am magnets कैसे बने थे और किसने डिस्कवर करे थे? ओके, आपको ये जानना है? हाँ मैम मुझे जानना है। ठीक है बच्चा लोग, मैग्नेट्स क्या होते हैं ये तो देख ही लिया, अब मैग्नेट्स डिस्कवर कैसे हुए एक बार ये देखते हैं। चलो मेरे साथ। मैम चलो चलो। मैग्नेट की डिस्कवरी एक शेफर्ड मैग्नस के थ्रू हुई थी जो ग्रीस के एक शहर मैग्नेशिया में रहते थे। जब वो अपनी शीप को या गोट को ग्रेस कराने के लिए लेकर जाते थे तो वो यूजुअली एक स्टिक को कैरी करते थे। सरप्राइजिंगली एक दिन उन्होंने ये नोटिस किया कि उनकी जो स्टिक है उसकी जो टिप है वो एक बड़ी सी रॉक पर स्टक हो रही है। सिमिलरली उनकी जो स्लिपर्स पे लगी नेल्स है वो भी स्टिक हो रही है। तो उन्होंने ये नोटिस किया कि ये सब उस बड़े से रॉक की वजह से हो रहा है, और वो जो रॉक थी वो था नेचुरल मैग्नेट, जिसका नाम मैग्नेटाइट रखा गया after the name of the shepherd और the place where it was discovered. तो बच्चा लोग, नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेटाइट को और मैग्नेटाइट के नेचुरली मैग्नेटाइज्ड पीसेस को हम लोडस्टोन भी बोलते हैं। तो ये तरीका था जिस तरीके से हमारे मैग्नेट्स को डिस्कवर किया गया था। ओके बच्चा लोग, तो डिस्कवरी के बारे में जान के कैसा लगा? चिंकी बताओ। यस मैम, सब समझ आ गया, मजा आया। ओके, तो आप लोगों ने मैग्नेट्स कैसे डिस्कवर हुए ये तो आप लोगों को पता चल गया, मैग्नेट्स क्या होते हैं ये भी अच्छे से समझ आ गया। अब बारी है मैग्नेट्स के बारे में थोड़ा और जानने की। तो अब हम बात करने वाले हैं नेचुरल और आर्टिफिशियल मैग्नेट्स के बारे में। अब नेचुरल मैग्नेट्स क्या होते हैं, आर्टिफिशियल मैग्नेट्स क्या होते हैं ये देखेंगे। उसके बाद हम मटेरियल्स को क्लासिफाई करना सीखेंगे दो कैटेगरीज में। अब हमारे पास दो टाइप के मटेरियल्स होते हैं, कौन कौन से? तो हमारे पास है मैग्नेटिक मटेरियल्स और हमारे पास है नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स। ये क्या होते हैं ये भी देखेंगे। तो सबसे पहले देखो मैग्नेट्स क्या होते हैं, ये तो हमने जान ही लिया। चिंकी आप बताओ मैग्नेट्स क्या होते हैं?
मैम मैग्नेट्स ना वो सब्सटेंसेस होते हैं जो आयरन को अट्रैक्ट करते हैं।
Very good. तो बच्चा लोग, चिंकी ने जैसे कि अच्छे से बताया, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो क्या करते हैं, आयरन को अट्रैक्ट करते हैं। उनके पास ये प्रॉपर्टी होती है कि वो कुछ चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाए और उन्हीं सब्सटेंसेस को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेट्स बोलते हैं। अब ये जो मैग्नेट्स की प्रॉपर्टी है चीजों को अट्रैक्ट करने की, उसी प्रॉपर्टी को भी हमने एक नाम दे रखा है। क्या नाम? तो बच्चा लोग उसको हम बोलते हैं मैग्नेटिज्म। ठीक है चिंकी, समझ आया?
यस मैम, सब समझ आ गया।
ओके, तो अब जानते हैं नेचुरल मैग्नेट्स के बारे में। अब देखो, किसी भी चीज के आगे अगर हम नेचुरल लगा दें, इसका मतलब क्या होगा कि वो जो चीज है वो हमको नेचर की साइड से मिली है, है ना। तो नेचुरल मैग्नेट्स भी कुछ ऐसे मैग्नेट्स होते हैं जो हमको नेचर की साइड से मिलते हैं। जैसे कि हमने अभी डिस्कवरी में देखा, जो हमारे पास मैग्नेटाइट है या जो हमारे पास लोडस्टोन है, is a natural magnet. Why? Because it is found in nature, इसी वजह से वो नेचुरल मैग्नेट है। ठीक है, अब नेचुरल मैग्नेट में एक चीज होती है, क्या चीज? These type of magnets generally have low magnetic power. अब ये जो नेचुरल मैग्नेट्स होते हैं बच्चा लोग, इनकी जनरली जो मैग्नेटिक पावर है वो कम होती है। ठीक है, तो नेचुरल मैग्नेट के एग्जाम्पल हमने देख लिए भैया, मैग्नेटाइट और लोडस्टोन। ठीक है, अब चिंकी आर्टिफिशियल मैग्नेट्स कैसे होंगे? नेचुरल मैग्नेट्स के बारे में तो समझ आ गया, बट आर्टिफिशियल मैग्नेट्स नाम से ही हमको पता लग रहा है, बताओ कैसे होंगे?
आर्टिफिशियल मैग्नेट्स तो मैम वो होंगे ना जो मैन मेड होंगे, यानी कि जिनको हम खुद बनाते हैं।
Very good. तो बच्चा लोग, अगर हम आर्टिफिशियल मैग्नेट्स की बात करें, so basically artificial magnets are prepared by humans which can be used at any time and at any place, and these magnets are much stronger than the natural magnets. अब ये जो आर्टिफिशियल मैग्नेट्स हैं इनको हम क्या बोल सकते हैं, मैन मेड मैग्नेट्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये ह्यूमंस के थ्रू बनाए जाते हैं। अब बहुत सारी प्रोसेसेस होती है मैग्नेट्स को बनाने की, कंस्ट्रक्ट करने की, जो आप अपनी हायर क्लासेस में पढ़ोगे। अभी के लिए इतना समझना है कि हमारे पास कुछ आर्टिफिशियल मैग्नेट्स होते हैं जिनकी मैग्नेटिक पावर कंपैरेटिवली ज्यादा होती है। ठीक है बच्चा लोग, कुछ एप्लीकेशंस के बारे में जब हम आगे जानेंगे ना कि मैग्नेट्स कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं, तो आप लोगों को ये रियलाइज हो जाएगा कि उन एप्लीकेशंस में मैग्नेट्स को इस्तेमाल होने के लिए उनकी मैग्नेटिक पावर का हाई होना जरूरी है।
तो इसीलिए ह्यूमंस ने अपनी नीड के अकॉर्डिंग कुछ मैग्नेट्स को जनरेट करना शुरू किया, जिनकी मैग्नेटिक पावर को जब हमने देखा तो कंपैरेटिवली जो नेचुरल मैग्नेट्स थे उनसे ज्यादा थी। इसीलिए तो मैग्नेट्स बनाए गए थे, क्योंकि हमको मैग्नेटिक पावर ज्यादा चाहिए थी। तो बच्चा लोग, आर्टिफिशियल मैग्नेट्स में भी rod shape, U shape and horseshoe shape, ऐसे बार मैग्नेट्स भी होते हैं। अगर आप मार्केट में जाओगे, वहां बोलोगे आर्टिफिशियल मैग्नेट्स मुझे दे दो, तो आपको बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के मैग्नेट्स देखने को मिलेंगे। समझ आया चिंकी, समझ आया?
Yes ma'am.
Okay, तो अब ये जाने कि मैग्नेटिक मटेरियल्स और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होते हैं। तो बच्चा लोग देखो, basically there are two types of materials. हमारे पास ना दो टाइप के मटेरियल होते हैं based on their attraction to magnets, यानी कि मैग्नेट्स के अट्रैक्शन, इसके बेसिस पे we categorize the materials in two different ways. कौन कौन से तरीके? तो हमारे पास होते हैं कुछ मैग्नेटिक मटेरियल्स और कुछ होते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स। अब ये जानेंगे, चिंकी जानना है?
जानना है इसके बारे में भी।
तो बच्चा लोग, basically the materials which get attracted towards a magnet are called magnetic materials. Simple, जो मटेरियल्स मैग्नेट से अट्रैक्ट हो पाए उन्हीं मटेरियल्स को हम क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमारे पास आयरन है, निकल है, कोबाल्ट है। अब ये जितनी भी चीजें हैं ये क्या करते हैं, अगर हम इनके सामने ऐसे मैग्नेट लेकर आए तो वो जाकर मैग्नेट से चिपक जाएंगे, है ना। तो ये जो मटेरियल्स हैं जो जाकर मैग्नेट से चिपक जाएंगे उन्हीं मटेरियल्स को हम मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलते हैं। अब कुछ हमारे पास नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स भी थे, जैसे कि अभी हमने देखा, तो कौन कौन से मटेरियल्स थे? So basically the materials which are not attracted towards magnet are non magnetic materials. तो बच्चा लोग, एग्जाम्पल के लिए इतने सारी चीजें हैं हमारे आसपास, जैसे कि हमारे पास प्लास्टिक है, वुड है, पेपर है, ग्लास है। तो ये जितनी भी चीजें हैं अगर आप इनके आगे मैग्नेट लेकर जाओ तो इनको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, और इसीलिए इस टाइप के मटेरियल्स को हम लोग बोलते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स। ठीक है बच्चा लोग, समझ आया? Chinki, everything clear?
Yes ma'am, clear.
Okay, तो बच्चा लोग अब बारी है जितना भी अभी तक हमने पढ़ा उसको टेस्ट करने की, यानी कि क्विज टाइम की। इसमें बेसिकली हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस आएंगे और हमको मिलकर उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। 5 सेकंड का टाइमर चलेगा, पहले आप लोग ट्राई करोगे और उसके बाद हम मिलकर उन क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। ठीक है Chinki, ready?
Yes ma'am, ready.
Okay, तो सबसे पहला क्वेश्चन है, the substances that are attracted by the magnets are called.
वो सब्सटेंसेस जो मैग्नेट से अट्रैक्ट हो पाए उन सब्सटेंसेस को क्या बोलते हैं? क्या हम उनको नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलते हैं? क्या हम उनको मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलते हैं? क्या हम उनको मैग्नेट्स बोलते हैं? क्या हम उनको मेटालिक मटेरियल्स बोलते हैं? तो बच्चा लोग, your timer starts now. Okay, तो चिंकी क्या आंसर है बताओ?
Ma'am magnetic material.
तो बच्चा लोग, Chinki is right, the right answer is magnetic materials, क्योंकि मैग्नेटिक मटेरियल्स ही वो मटेरियल्स होते हैं, वो सब्सटेंसेस होते हैं जो मैग्नेट के थ्रू अट्रैक्ट हो सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। And the second question is the name leading stone to the magnet was given by, किसके थ्रू दिया गया था? ये जो मैग्नेट्स का नाम है लीडिंग स्टोन, इसको किनके थ्रू हमको ये नाम मिला था? बेसिकली पोर्टुगीज के थ्रू मिला था, चाइनीज के थ्रू मिला था, जापानीज के थ्रू मिला था या इटालियंस के थ्रू मिला था? So your timer starts now. Okay, time's up. तो बच्चा लोग क्या आंसर है? And the right answer is Chinese. Chinese ने मैग्नेट्स का हमको ये नाम दिया था जिसको हम बोलते हैं लीडिंग स्टोन। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। So the next question is which of the following is a natural magnet? इनमें से नेचुरल मैग्नेट कौन सा है हमको ये बताना है। ठीक है, क्या वो आयरन है, क्या वो कॉपर है, क्या वो निकल है, क्या वो मैग्नेटाइट है? And your timer starts now. Okay बच्चा लोग, टाइम्स अप। तो आंसर क्या होगा इसका बताइए आप लोग। चिंकी आप बताओ।
मैम इसका आंसर है मैग्नेटाइट, जब आपने डिस्कवरी के बारे में बताया था तब बताया था।
राइट, तो बच्चा लोग the right answer is magnetite. जो हमने डिस्कवरी ऑफ मैग्नेट्स के टाइम पे भी देखा था कि इन सारे ही ऑप्शंस में से जो नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट है वो क्या है? मैग्नेटाइट। ठीक है, ओके बच्चा लोग, तो अब बारी है अपने फोर्थ क्वेश्चन की। And the fourth question is which of the following is not a magnetic material? हमको बताना है कि इन सारे ऑप्शंस में से मैग्नेटिक मटेरियल कौन सा नहीं है। And the options we have are iron, nickel, glass sheet and cobalt. तो बच्चा लोग आप लोगों का टाइमर स्टार्ट होता है अब। ओके बच्चा लोग, टाइम्स अप। तो क्या आंसर होगा इसका? चिंकी आप बताओ।
Ma'am glass sheet.
Right, तो बच्चा लोग जैसे चिंकी ने अभी आप लोगों को बताया, आयरन, निकल और कोबाल्ट, ये जो तीनों चीजें हैं ये क्या है? मैग्नेटिक मटेरियल है, मैग्नेटिक material. तो जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा? Glass sheet, because जो ग्लास शीट है it's a non magnetic material. ठीक है बच्चा लोग, तो हमारा आंसर क्या होगा? Glass sheet. Okay, तो I hope आप लोगों को अभी तक सारी चीजें अच्छे से क्लियर है। जितने भी क्वेश्चंस अभी आपके सामने आए उन सारे ही क्वेश्चंस का आप लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर दे दिया। तो बच्चा लोग, अब बारी है इस सेशन को समराइज करने की। तो चलो,
तो बच्चा लोग, सबसे पहले बात करी थी मैग्नेट्स के बारे में। मैग्नेट्स कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को अट्रैक्ट करते हैं। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के कुछ एग्जाम्पल जो हमने देखे, जैसे कि आयरन, निकल और कोबाल्ट। जब कोई भी सब्सटेंस इन जैसे मटेरियल्स को अट्रैक्ट करता है तो वो जो सब्सटेंस होता है वो मैग्नेट कहलाता है। अब डिस्कवरी ऑफ मैग्नेट के टाइम पे फिर हमने ये जाना था that there are two types of magnets. कुछ होते हैं नेचुरल मैग्नेट और कुछ होते हैं आर्टिफिशियल मैग्नेट्स। जो नेचर से मिले वो नेचुरल मैग्नेट्स होते हैं, जो मैन मेड हो या आर्टिफिशियली बनाए जाएं वो होते हैं आर्टिफिशियल मैग्नेट्स। तो बच्चा लोग, हमने फिर ये देखा था कि जो नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट्स होते हैं उनकी जो मैग्नेटिक पावर होती है कंपैरेटिवली आर्टिफिशियल मैग्नेट से वो कम होती है। उसके बाद हमने मटेरियल्स को क्लासिफाई किया था। कुछ होते हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स और कुछ होते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स। जो मटेरियल्स मैग्नेट से अट्रैक्ट हो जाते हैं वो होते हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स, जैसे कि हमारे पास निकल है, कोबाल्ट है, आयरन है, स्टील है, ये सारे ही मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं। और जो मटेरियल्स मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं हो पाते वो होते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स, जैसे कि हमारा प्लास्टिक, वुड, ग्लास, रबर, ये सारी ही चीज़ ऐसी है जो मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं हो पाती। तो बच्चा लोग, I hope आप लोगों को सारी चीज़ें समझ आई होगी।
ओके बच्चा लोग, तो I hope आप लोगों को सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ आई है। इस सेशन में आप लोगों को बहुत मजा आया होगा। तो अब मिलेंगे हम नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you.